Now student, we are study in BSc second year zoology paper third unit first में थर्ड डे का अध्ययन करेंगे, सॉरी फिफ्थ डे का अध्ययन करेंगे। पाँचवें दिन के इस अध्ययन में हम स्टडी करने जा रहे हैं concept of limiting factor, limiting factors की अवधारणा। स्टूडेंट्स, सभी जीवों में ताप, आर्द्रता, जल, लवणों की सांद्रता एक्सेट्रा वातावरणीय कारकों के प्रति टॉलरेंस की एक सीमा होती है। मतलब इन कारकों को सहन करने की एक सीमा होती है। इसी में ये वृद्धि करते हैं और प्रजनन करते हैं। किसी विशिष्ट कारक की सहनीय उच्चतम स्तर से अधिक या निम्नतम स्तर से कम होने पर सीमाकारी कारक हो जाता है। सीमाकारी कारक किसे कहते हैं? कोई भी विशिष्ट कारक, उस विशिष्ट कारक को सहन करने की एक उच्चतम सीमा होती है या एक निम्नतम सीमा होती है। इस उच्चतम या निम्नतम सीमा से बाहर जाने पर, यानी उच्चतम सीमा से ज़्यादा होने पर या निम्नतम सीमा से कम होने पर वह कारक सीमाकारी हो जाता है एवं वृद्धि व वितरण को प्रभावित करता है। इन्हीं का अध्ययन हम इस चैप्टर के अंतर्गत अब करने जा रहे हैं। एक बार फिर बता दूं, ये कोई भी विशिष्ट कारक, जैसे मान लो ताप है, है ना। अब ताप को सहन करने की मेरा सहनीय स्तर ताप के प्रति उच्चतम स्तर 45 डिग्री सेल्सियस है, तो 45 के बाहर या निम्नतम स्तर 15 डिग्री सेल्सियस है, तो 15 से नीचे वह ताप मेरे लिए क्या हो जाएगा, सीमाकारी कारक हो जाता है, जो वृद्धि व वितरण को प्रभावित करता है। अब इसके लिए अकॉर्डिंग टू सिलेबस अपने पास दो नियम है, लिविंग लॉ ऑफ मिनिमम लिविंग का न्यूनतमता का सिद्धांत। ये सिद्धांत जस्टिस वान लिविंग ने 1940 में अपनी पुस्तक organic chemistry and its applications to agriculture and physiology में दिया। उसकी अपनी पुस्तक थी organic chemistry and its application to agriculture and physiology, उसमें ये सिद्धांत दिया गया। बहुत सरल है। सिद्धांत का नाम है, सिद्धांत क्या है मतलब अकॉर्डिंग टू दिस थ्योरी, इस सिद्धांत के अनुसार पौधों की वृद्धि उन पोषक तत्वों पर निर्भर करती है जो आवश्यकता से कम मात्रा में उपस्थित होते हैं। कहने का मतलब पौधे जो वृद्धि करते हैं उनको अपनी वृद्धि के लिए विभिन्न प्रकार के पोषक तत्वों की आवश्यकता होती है। Nitrogen, phosphorus, potassium, manganese, zinc, पता नहीं क्या क्या जो किसान खेतों में खाद के रूप में, दवाइयों के रूप में देते हैं। तो पौधों को वृद्धि करने के लिए बहुत से पोषक तत्वों की आवश्यकता होती है। तो पौधों की ये वृद्धि है ना, आवश्यकता तो सबकी होती है, लेकिन फिर भी ये वृद्धि किस पर निर्भर करती है? उस पदार्थ पर निर्भर करती है जो आवश्यकता से कम मात्रा में होता है। अर्थात कम मात्रा में जो तत्व आवश्यक है वही तत्व उसके लिए सीमाकारी हो जाता है। इस पौधे, अब पौधों की वृद्धि ऑक्सीजन पर भी निर्भर है साहब, लेकिन ऑक्सीजन अधिकतम मिल रही है ना, CO2 अधिकतम मिल रही है ना, तब भी पौधों को दिक्कत नहीं है, मतलब वृद्धि उन पर डिपेंड नहीं कर रही। लेकिन जो न्यूनतम कारक है, सबसे कम मात्रा में कारक है, उस पर वह सीमाकारी हो जाएगा। जैसे धान की फसल है, अब धान की फसल H two O, C O two, प्रकाश आदि से प्रभावित नहीं होगी, क्योंकि उसको जनरली प्रकाश मिल रहा है, कम मिले या ज़्यादा मिले, सी ओ टू कम मिले या ज़्यादा मिले, मिल रही है, एच टू ओ भी नॉर्मली मिल रही है। लेकिन आवश्यक व मृदा में अगर बोरोन की मात्रा कम है, अपितु आवश्यक व मृदा में अगर बोरोन की मात्रा कम है तो वह बोरोन के द्वारा प्रभावित होगा।
वह बोरोन के द्वारा प्रभावित होगा। नेक्स्ट है आधुनिक लिविंग का न्यूनतम का न्यूनतमता का सिद्धांत। न्यूनतमता का सिद्धांत समझ में आ ही गया होगा, सीधा सा है। ये सिद्धांत जस्टिस वाल लिविंग ने अपनी पुस्तक organic chemistry and its application to agriculture and physiology में दिया था। ठीक है, अब रही बात सिद्धांत क्या है, दो लाइनों का है। पौधा, पौधे की वृद्धि उन पोषक तत्वों पर निर्भर करती है जो आवश्यकता से कम मात्रा में होते हैं, अर्थात कम मात्रा में जो तत्व होता है वही उसके लिए सीमाकारी होता है। उदाहरण के रूप में धान की फसल है, उसमें पानी की भी आवश्यकता है, सी ओ टू की भी है, प्रकाश की भी है और बोरोन की भी है। लेकिन हम जानते हैं कि पानी, सी ओ टू, प्रकाश आसानी से उपलब्ध हो जाते हैं और अधिक मात्रा में रहते हैं, खूब रहते हैं। लेकिन बोरोन, बोरोन मिनिमम नेसेसरी तत्व, कम से कम आवश्यक तत्व है, अगर ये भी उपलब्ध नहीं हो तो फिर वृद्धि जरूर प्रभावित होती है। आधुनिक लिविंग का न्यूनतमता का सिद्धांत, ये सिद्धांत ब्लैकमैन ने सिद्ध दिया था। अकॉर्डिंग टू दिस, इसके अनुसार कोई भी कारक चाहे ज़्यादा मात्रा में आवश्यक हो या कम मात्रा में आवश्यक हो, अगर आवश्यकता से कम है तो वह सीमाकारी कारक हो सकता है। इसने उसका और सरलीकरण कर दिया। कारक कोई भी हो लेकिन अगर वह जितना चाहिए उससे कम मात्रा में है तो वह सीमाकारी कारक हो सकता है। टेलर ने 1934 में बताया कि लिविंग का न्यूनतमता का सिद्धांत जिस प्रकार पदार्थों पर लागू होता है उसी प्रकार ये एनिमल्स पर भी लागू होता है। लिविंग के न्यूनतमता के सिद्धांत को समझाने के लिए बाद में दो सहायक सिद्धांत दिया गया जिसमें पहला है स्थिर दशा का सिद्धांत, दूसरा है कारकों की अंतःक्रिया का सिद्धांत। ये लिविंग के सिद्धांत को समझाने के लिए दिए गए थे, जो कि आधुनिक न्यूनतमता के सिद्धांत में शामिल है। स्थिर दशा का सिद्धांत, इसके अनुसार लिविंग का नियम कठोरता पूर्वक सिर्फ स्थिर दशा में ही लागू होता है, जब परिस्थितियां स्थिर हो। ये नियम उसी दशा में लागू होगा जब ऊर्जा व पदार्थों का इनफ्लो उनके आउटफ्लो को संतुलित करता हो। जब जितनी ऊर्जा अंदर आ रही है उतनी ही ऊर्जा बाहर जा रही हो, तब ये सिद्धांत लागू होगा। अर्थात ऊर्जा व पदार्थों के अंदर व बाहर वाले प्रभाव बराबर होने चाहिए। सेकंड है कारकों की अंतःक्रिया का सिद्धांत। इसके अनुसार यदि वातावरण में किसी पदार्थ विशेष की अधिकता है, मतलब वातावरण में कोई पदार्थ अधिक है और सबसे कम आवश्यक वाला पदार्थ नहीं है, तो सबसे कम आवश्यकता वाले पदार्थ की उपयोगिता दर बदल जाएगी और कम मात्रा में आवश्यक पदार्थ की अपेक्षा अधिक मात्रा वाला पदार्थ अधिक मात्रा में उपयोग में लाया जा सकता है। मतलब कारकों में अंतःक्रिया हो गई, मतलब वातावरण में कोई पदार्थ अधिक मात्रा में और कोई पदार्थ कम मात्रा में। अब आवश्यकता कम वाले की है लेकिन वह उपलब्ध नहीं हो रहा, तो फिर आवश्यकता ज़्यादा वाले की होने लग जाएगी और वो ज़्यादा वाला यूज में आने लग जाएगा। ये कारकों की अंतःक्रिया का सिद्धांत हुआ। नेक्स्ट है सेलफोर्ड का सहिष्णुता का नियम। सेलफोर्ड ने ये भी अपने सिलेबस में, यह नियम सेलफोर्ड ने 1913 में दिया था। अकॉर्डिंग टू दिस रूल सभी जीवों की भौतिक वातावरण के कारकों को सहन कर सकने की एक मिनिमम एंड मैक्सिमम सीमा होती है। कोई भी जीव हो वह फिजिकल एनवायरमेंटल को के कारकों को सहन करने के लिए एक मिनिमम और मैक्सिमम रेंज होती है। इस मिनिमम व मैक्सिमम रेंज के बाहर जीव उसे सहन नहीं कर सकते। ये उदाहरण मैंने तुम्हें मेरे अपने खुद से स्टार्टिंग में दे दिया था, अपना खुद का तापमान जैसे अधिकतम 45 और मिनिमम 15 के द्वारा, है ना। इसके बाहर जीव उसे सहन नहीं कर पाता। इन दोनों सीमाओं के मध्य किसी एक स्थान पर वह सीमा जिस पर उस कारक की उपस्थिति में जीवन क्रिया की दर अधिकतम होती है, जैसे मनुष्य के लिए सैंतीस डिग्री सेल्सियस ताप। तो इन दोनों रेंज है उच्चतम और मिनिमम और मैक्सिमम की, इन दोनों रेंज के बीच में कोई एक स्थान पर यह सीमा होती है जिस पर उस कारक की उपस्थिति के कारण जीवन क्रिया की दर मैक्सिमम अधिकतम होती है। इस रेंज को, इस सीमा को बोलते हैं ऑप्टिमम लिमिट। ऑप्टिमम लिमिट यानी उपयुक्त सीमा। यह नियम प्रमुख रूप से प्रकाश, जल, ताप, हवा आदि भौतिक कारकों से संबंधित है, बड़े कारकों से रिलेटेड है, है ना। अब जैसे ताप के संबंध में, ताप के संबंध में न्यूनतम सीमा है और अधिकतम सीमा है और बीच की सीमा को उपयुक्त सीमा बताया गया है। इसमें फर्स्ट है सहनीय सीमा। फर्स्ट क्या बता रहे कि सहनीय सीमा। सहनीय सीमा में किसे कहते हैं? किसी जीव की सहिष्णुता एक कारक के प्रति अधिक सी, अधिकतम सीमा तक हो सकती है तो दूसरे कारक के प्रति बिल्कुल कम हो सकती है। ये उसकी सहन करने की सीमा है कि किसी एक कारक के लिए वह अधिकतम हो सकती है तो किसी दूसरे कारक के लिए वह सहन करना मुश्किल होता है, यानी कम होती है। सेकंड है वितरण प्रणाली। जिन जीवों की सहिष्णुता सीमा सभी कारकों के प्रति अधिक होती है वे अधिक तरह वितरित होते हैं, क्योंकि अगर उनका वातावरण में एडप्टेशन सभी कारकों के प्रति अधिक है, वह सबको सहन करने की सीमा अधिक रखेंगे तो वह वितरित भी अधिक होंगे, डिस्ट्रीब्यूट भी ज़्यादा ही होंगे। और जिन सजीवों की सहिष्णु सीमा कम होगी वे कम वितरित होंगे। सहनीय सीमा, एक जीव के किसी एक पारिस्थितिक कारक के प्रति सहिष्णुता की सीमा उपयुक्त सीमा पर न होने पर, ऑप्टिमम में रेंज में न होने पर दूसरे कारकों के लिए सहिष्णुता की सीमा कम हो जाती है। मतलब एक जगह खराबी आने पर एक कारक के प्रति सहिष्णुता की सीमा उपयुक्त नहीं होने पर दूसरे कारकों की सहिष्णुता की सीमा भी कम हो जाती है। भौगोलिक स्थिति, किसी जीव की पारिस्थितिक कारक के प्रति सहिष्णुता की सीमा और उपयुक्त सीमा भौगोलिक स्थिति और मौसम के अनुसार बदलती रहती है। भौगोलिक व मौसम के अनुसार ये सीमाएं बदलती रहती है। नेक्स्ट है प्रजनन क्रांतिक काल के समान। जीवों में प्रजनन काल का समय क्रांतिक होता है, जैसे वयस्क ब्लू क्रैब एवं अदर सी एनिमल्स कुछ समय के लिए जल में रह सकते हैं, परंतु उनके लार्वा स्वच्छ पानी में कुछ समय के लिए भी नहीं रह सकते, अतः ये जातियाँ नदी के वातावरण में प्रजनन नहीं कर सकती। ये उनका क्रांतिक काल होता है। सीमाकारी कारकों की संयुक्त अवधारणा, जो सीमाकारी कारक दो दिए थे, लिबिग का न्यूनतमता का सिद्धांत और सेलफोर्ड की सहिष्णुता की सीमा का सिद्धांत, इन दोनों को मिलाकर ये सीमाकारी कारकों की संयुक्त अवधारणा दी गई। यह अधिकतम ये अधिक सामान्य व आधुनिक अवधारणा है जिसे सीमाकारी कारकों की संयुक्त अवधारणा कहते हैं। इसे ओडम के द्वारा दिया गया 1971 में। किसने? ओडम ने दी 1971 में। इसके अनुसार प्रकृति में जीवों का नियंत्रण उनकी सहिष्णुता की सीमा या पदार्थ की मात्रा व विभिन्नता पर होता है। प्रकृति में जीवों का जो नियंत्रण है उसकी सहन करने की सीमा या पदार्थ की मात्रा या विभिन्नता पर होता है। सभी जीवों की न्यूनतम आवश्यकता होती है तथा उन्हें क्रांतिक भौतिक कारकों की भी आवश्यकता होती है। प्रकृति में जीव निम्नलिखित दो परिस्थितियों द्वारा नियंत्रित होता है। पहला, जिन पदार्थों की जीवधारी को सबसे कम आवश्यकता होती है उनकी मात्रा व परिमाण तथा भौतिक कारकों का प्रभाव उस पर निर्णायक होता है। जिसकी सबसे कम आवश्यकता होती है उसकी मात्रा कितनी है, है ना, भौतिक कारकों का उस पर क्या प्रभाव पड़ता है, ठीक है। सेकंड, जीवधारी वातावरण के अन्य घटकों तथा स्वयं की परिवर्तनशीलता की सहनशील सीमा से भी नियंत्रित होता है।
सीमाकारी कारकों का प्रभाव। सीमाकारी कारकों की अवधारणा के द्वारा परिस्थितियों के जटिल वातावरण का आंतरिक अध्ययन किया जाता है। सीमाकारी कारकों से जाना जा सकता है कि प्राणी की सहिष्णुता सीमा कारक के प्रति कम है और किसके प्रति अधिक है। जैसे ऑक्सीजन सभी एनिमल्स के लिए आवश्यक है, परंतु जल में मछली मरती है तो ऑक्सीजन सीमाकारी हो सकती है, क्योंकि अगर मछलियाँ मर रही है तो इसका मतलब वहाँ ऑक्सीजन की कमी हो रही है। लेकिन स्थलीय पारितंत्र में अगर जानवर मरता है तो यहाँ हम ये नहीं कह सकते कि यहाँ ऑक्सीजन कम हो गई। मनुष्य के लिए 20 सेंटीग्रेड से 25 सेंटीग्रेड ताप सर्वश्रेष्ठ है और और इससे 5 सेंटीग्रेड नीचे या 5 सेंटीग्रेड ऊपर हम कठिनाई महसूस करने लग जाते हैं। अतः 20 सेंटीमीटर से 5 से सेंटीमीटर तक और 25 से 40 सेंटीमीटर तक जो रेंज है वह रेंज कहलाएगा कार्यकी दबाव क्षेत्र। अब इस मतलब यहाँ हम कठिनाई महसूस करेंगे कार्यकी दबाव क्षेत्र। अब इस कार्यकी दबाव क्षेत्र से ऊपर यानी 40 से ऊपर और इधर 5 से नीचे या 48 से ऊपर का क्षेत्र घातक क्षेत्र साबित हो सकता है और यह सहिष्णुता सीमा समान होती है, इसे न्यूनतम और उच्चतम बिंदु भी कहते हैं। ये हर जीव के लिए अलग अलग है। नेक्स्ट है सीमाकारी कारकों के अध्ययन द्वारा हम सभी कारकों के कार्यकी दबाव क्षेत्र व घातक क्षेत्र ज्ञात कर सकते हैं। इस प्रकार ये दो सिद्धांत थे कंसेप्ट ऑफ लिमिटिंग फैक्टर्स में, लिविंग्स लॉ ऑफ मिनिमम और सेकंड था सेलफोर्ड लॉ ऑफ टॉलरेंस, और इन दोनों को मिला के कंबाइंड धारणा बनाई गई थी, combined concept of limiting factors. ये इंपॉर्टेंट होते हैं एग्जाम की दृष्टि से। इस प्रकार हम हमारा इस पेपर का फर्स्ट यूनिट आज कंप्लीट हो जाती है। Thank you students, next day मिलते हैं एक नेक्स्ट न्यू यूनिट या न्यू पेपर के साथ। Thank you, thank you very much.